हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा विश्वास पूरी उम्मीद है मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, जहाँ पे भी होंगे अपनी पढ़ाई को निरंतर कर रहे होंगे। असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई है देखो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो तुम, नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान मत छोड़ भागो तुम। यूं ही हर किसी की जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होगी। इसी विचारधारा के साथ हमें आगे बढ़ते रहना है जब तक कि हम अपना लक्ष्य प्राप्त ना कर लें। जो टारगेट, जो सपने हमने छोटी सी आंखों में देखे थे, उनके लिए निरंतर हमें मेहनत करनी है। भले ही एक दो दिन हमारे पास कभी डिस्टर्बेंस होने की वजह से चीज़ें डिस्टर्ब हो जाएं, लेकिन हमें अपना जो संघर्ष है उसको नहीं छोड़ना है, जो हमारी डेली की स्ट्रेटजी है उसको नहीं छोड़ना है, डेली अपने उद्देश्य पर काम करना है। इस तरीके से हम इस थिंक आउट को लेके आगे बढ़ेंगे तो निश्चित ही हमें उसका बहुत अच्छा लाभ होगा। आज हम बात करेंगे कक्षा ट्वेल्थ की ऑप्टिक्स के बारे में चर्चा कर रहे थे, जिसमें बहुत सारे टॉपिक्स हमने डिस्कस कर लिए थे, जिसमें एक टॉपिक्स आपका और रह गया है अपवर्तन से रिलेटेड, वो हम आज बात करेंगे कि अपवर्तन क्या होता है, अपवर्तन की उत्क्रमणता क्या होती है, रिवर्सिबिलिटी ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होता है, और विभिन्न माध्यमों से जब हम प्रकाशीय किरणों को गुजारते हैं तो वो किस तरीके से अपना रिफ्रैक्शन दिखाती है, जिसका फार्मूला हम ड्राइव आज करने वाले हैं। तो हम बेसिकली आज तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे। यहाँ पे तीनों टॉपिक आपके सामने लिख रहे हैं, तीन टॉपिक करने वाले हैं। पहला होगा आपका प्रकाश का अपवर्तन, दूसरा होगा आपका प्रकाश का उत्क्रमणता, और तीसरा टॉपिक होगा आपका विभिन्न माध्यमों से प्रकाश का अपवर्तन। तो आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे, टुडे जो डिस्कशन होगा, आज जो हम टॉपिक डिस्कशन करने वाले हैं उन टॉपिक्स में पहला टॉपिक का नाम है बेटा प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का अपवर्तन। फिर जो दूसरा टॉपिक होगा आपके पास प्रकाश का उत्क्रमणता, प्रकाश की उत्क्रमणता, प्रकाश की उत्क्रमणीयता, और तीसरा होगा विभिन्न माध्यमों से प्रकाश का अपवर्तन, विभिन्न विभिन्न माध्यमों से प्रकाश का अपवर्तन, विभिन्न माध्यमों से प्रकाश का अपवर्तन, विभिन्न माध्यमों से प्रकाश का क्या करना है बेटा, आपको अपवर्तन करना है। तो चलिए पहले पॉइंट जो हमारे पास है उसका डिस्कशन आज करते हैं, बहुत अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं कि अपवर्तन क्या होता है। प्रकाश का जो अपवर्तन होता है वो क्या होता है, समझने का प्रयास करते हैं। अब चूंकि हमें ये पता है प्रकाश का अपवर्तन refractionoflight बोलते हैं इंग्लिश में बेटा, प्रकाश का अपवर्तन refractionoflight, refractionoflight, refractionoflight का जनरल मीन्स क्या होता है उसको समझेंगे। हमें ये पता है कि हम ये पढ़ के आए हैं कि जो प्रकाश किरण होती है वो एक सीधी रेखा में चलती है। कैसे चलती है? एक सीधी रेखा में चलती है, और वो अपने अगर माध्यम को चेंज ना करे वो तो वो एक सीधी रेखा में चलती रहेगी। अगर वो अपने माध्यम को चेंज ना करे तो वो एक सीधी रेखा में क्या होगी बेटा, चलती रहेगी। ठीक। अब जो माध्यम होते हैं हमारे पास वो बेसिकली हम लोग दो माध्यम लेके चलते हैं। एक होता है बेटा अपने पास माध्यम विरल और एक माध्यम होता है अपने पास सघन। एक माध्यम होता है विरल और एक माध्यम होता है बेटा अपने पास सघन। सघन माध्यम और विरल माध्यम, सघन माध्यम और विरल माध्यम, सघन माध्यम और विरल माध्यम। सघन माध्यम क्या होता है, विरल माध्यम क्या होता है? विरल माध्यम ऐसा माध्यम होता है जहाँ पे प्रकाश को चलने में सुविधा होती है, वो माध्यम आपका विरल माध्यम कहलाता है। और जिस माध्यम में चलने में हमें पहले के कंपैरिजन में असुविधा होती है उसे हम लोग सघन माध्यम कहते हैं। जैसे हम बेटा बात करें सघन और विरल माध्यम में, ऐसा भी बोल सकते हैं थोड़ी देर के लिए, विरल माध्यम में जो माध्यम के कण होते हैं वो दूर दूर होते हैं और सघन माध्यम में जो माध्यम के कण होते हैं वो बहुत पास पास होते हैं। जैसे हम बात करें बेटा वायु और जल की, किसकी बात करें बेटा, वायु और जल की, तो वायु और जल में हमें पता है कि वायु कौन सा माध्यम होगा बेटा, विरल माध्यम होगा, और जल कौन सा माध्यम होगा आपका, सघन माध्यम होगा। क्यों होगा? क्योंकि वायु में चलने में हमें सुविधा होती है जबकि जल में चलने में हमें असुविधा होती है। अगर कंपैरिजन हम करें बेटा किस किस का, जल और कांच का, जल और कांच का कंपैरिजन करें, जल और कांच, तो जल और कांच में क्या होगा बेटा, जल और कांच में जब हम कंपैरिजन करेंगे तो जो जल होगा वो कौन सा माध्यम होगा, विरल, और इसके कंपैरिजन में जो कांच होगा वो कौन सा माध्यम होगा बेटा, सघन। जब वायु और जल की बात कर रहे थे तो दोनों में कंपैरिजन जब करेंगे तो वायु में चलना आसान है, जल में चलना थोड़ा कठिन है। जबकि जल और कांच में कंपैरिजन करेंगे तो वायु जो आपका प्रकाश किरण है जल में चलने में आसानी होगी और कांच में चलने में असुविधा होगी, क्योंकि जल के कण पास-पास होंगे और कांच के कण कैसे होंगे, दूर-दूर। जबकि इनमें कंपैरिजन किया जाए तो इसमें माध्यम के कण पास-पास, सॉरी दूर-दूर, और इसमें माध्यम के कण पास-पास होते हैं। ये विरल और सघन माध्यम की कहानी हो गई। तो प्रकाश का अपवर्तन की जो घटना है उसमें ये बताया गया हमें कि जब कोई प्रकाश की किरण अपना माध्यम चेंज करती है, जब कोई कोई प्रकाश की किरण क्या करती है बेटा, अपना माध्यम चेंज करती है, तो माध्यम चेंज करने में वो अपना जो रास्ता है, अपना जो पाथ है उसको डिस्टर्ब कर लेती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। जब कोई प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वो अपने मार्ग को क्या करती है बेटा, विचलित करती है या हट जाती है अपने मार्ग से। इस घटना को प्रकाश का हम लोग क्या बोलते हैं, अपवर्तन कहते हैं। मान लीजिए प्रकाश की किरण कोई एक स्ट्रेट लाइन से ऐसे आ रही थी, ठीक है, ये आ रही थी, ये आपका नॉर्मल है, ये आपका नॉर्मल है, तो प्रकाश की किरण इधर से आ रही थी, इस माध्यम को हमने चेंज कर दिया सेकंड वाले को। मान लीजिए ये वायु में पहले चल रही थी, अब इसको हमने क्या कर दिया, यहाँ पे पानी कर लिया या फिर कोई हमने माध्यम सघन कर लिया, ठीक है। जब आपने सघन माध्यम इसको कर लिया तो क्या कहानी होगी, इस प्रकाशीय किरण को वैसे ऐसे आना चाहिए था जनरली, ठीक है, क्योंकि सीधे चल रही तो इसको सीधे चलना चाहिए था, लेकिन इसमें घटना देखने को मिलेगी, ये प्रकाश किरण इधर ना जाके बेटा ये नॉर्मल की ओर बेंड हो जाएगी, मतलब नॉर्मल की ओर झुक जाएगी। नॉर्मल की ओर झुकने का मतलब है कि जब प्रकाश किरण ने अपना क्या कर लिया, मार्ग चेंज कर लिया, तो ये जो घटना होगी इसको हम लोग अपवर्तन बोलेंगे, ठीक है। हाँ, बात समझ में आ गई सर। क्या ऐसा होगा सर कि यहाँ पे दूसरी फिनोमिना हो जाए, हम सघन माध्यम से अगर विरल माध्यम में भेज दें प्रकाश की किरण को तो क्या होगा? अगर आप प्रकाश की किरण को सघन माध्यम से विरल माध्यम में भेजेंगे तो क्या देखने को मिलेगा? वैसे प्रकाश की किरण को सीधा चलना चाहिए तो ऐसा जाना चाहिए, लेकिन ऐसा ना था कि ये क्या होगा, नॉर्मल से क्या होगी, दूर की ओर हटेगी। नॉर्मल से क्या होगा, दूर की ओर हटेगी। जब दूर की ओर ये हटेगी तो क्या होगा वो देखेंगे बेटा। तो यहाँ से हमने दो चीज़ें सीखी हैं कि प्रकाश किरण एक माध्यम से, एक माध्यम कौन सा हो गया, ये एयर हो गया यानी वायु हो गई, और ये वाटर हो गया यानी पानी हो गया। ये मान लीजिए वाटर हो गया आपके पास, और ये आपका क्या हो गया, एयर हो गई मतलब वायु हो गई। तो फर्स्ट मीडियम से ये सेकंड मीडियम में गई, इधर से भी फर्स्ट मीडियम से ये सेकंड मीडियम में गई। तो माध्यम चेंज होने पर प्रकाश किरण ने अपना क्या किया, रास्ता चेंज किया। तो इस घटना को क्या बोलेंगे, प्रकाश का अपवर्तन। जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। आ, जो अभिलंब होता है और जो आने वाली किरण होती है उनके बीच का जो एंगल होता है उसको हम आई बोलते हैं, और ये वाला जो एंगल होता है इसको आर कहते हैं। और जो प्रकाश की किरण जो दूसरे माध्यम में डाइवर्ट हो रही है इसको हम अपवर्तित किरण कहते हैं, और ये जो नॉर्मल होता है ये इसको अभिलंब बोलते हैं। ऐसे ये है आई और बेटा ये क्या हो गया आपका अपवर्तन कोण आर. इसके बारे में हमने बेसिकली आपके साथ डिस्कशन किया है। तो जब आई का मान बेटा कैसा होता है, बड़ा होता है, और आर का मान कैसा होता है, छोटा, तो पहला जो मीडियम आपके पास रहेगा, जो फर्स्ट मीडियम रहेगा, वो हमेशा विरल रहने वाला है। कौन सा रहने वाला है बेटा, विरल। और जो सेकंड मीडियम आपके पास रहने वाला है वो हमेशा कैसा रहने वाला है बेटा, सघन, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। इसके बाद अगर आई की वैल्यू बेटा छोटी है और आर की वैल्यू कैसी है, बड़ी, देख रहे हो आप आर की वैल्यू बड़ी है और आई की वैल्यू छोटी है, इसका मतलब है जिस प्रकाशीकरण जिस माध्यम से आई होगी पहला माध्यम वो सघन होगा, और जो दूसरा माध्यम होगा बेटा वो क्या होगा आपके पास, विरल होगा। क्या होगा, विरल होगा। ये इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। इसके बाद बात आती है बेटा प्रकाश के अपवर्तन के नियम की। किसकी बात आती है बेटा, नियम की। तो नियम हमें दो दिए गए प्रकाश के अपवर्तन के। कितने नियम है बेटा, दो नियम है। नियम है कितने, दो। वो नियम दो कौन कौन से है समझिए। फर्स्ट जो लॉ है वो फर्स्ट लॉ क्या कहता है, प्रकाश के अपवर्तन का फर्स्ट नियम ये कहता है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। क्या होते हैं, एक ही तल में होते हैं। कौन कौन, आपतित किरण, आपतित किरण और अपवर्तित किरण आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब, और अभिलंब तीनों एक ही तरह में होते हैं। दूसरा नियम ये कहता है कि आपतन कोण की ज्या आई साइन आई और अपवर्तन कोण की ज्या साइन are का अनुपात एक नियतांक होता है जिसे कैपिटल स्मॉल एन से लिखते हैं, जिसे हम अपवर्तनांक बोलते हैं माध्यम का। तो इसको क्या पढ़ेंगे बेटा, आई मतलब आपतन कोण, ज्या मतलब साइन, तो आपतन कोण की ज्या और आर मतलब अपवर्तन कोण, साइन मतलब ज्या, तो अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है जिसे हम लोग माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। तो ये दो नियम हो गए और ये अपर-, आ, प्रकाश के अपवर्तन की आपके पास घटना हो गई है। ये दो नियम हो गए और प्रकाश के अपवर्तन की क्या हो गई आपके पास घटना। इसके बाद बेटा क्या हो, <clears throat> प्रकाश की उत्क्रमणीयता क्या होती है। प्रकाश की उत्क्रमणीयता ये होती है कि हम अगर बात करें, इसको हम रीच कर रहे हैं बेटा, <clears throat> प्रकाश की उत्क्रमणीयता का मतलब होता है जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाए, फिर जब उसको उसी डायरेक्शन में हम क्या करें, रिटर्न भेजें, उसी माध्यम में क्या करें, रिटर्न भेजें, तो इस घटना को कहते हैं हम लोग प्रकाश की उत्क्रमणीयता। क्या कहते हैं बेटा, प्रकाश की उत्क्रमणीयता बोलते हैं। प्रकाश की उत्क्रमणीयता का मतलब यह है कि माध्यम में आपका प्रकाश का उत्क्रमणीयता सिद्धांत, प्रकाश की उत्क्रमणीयता, प्रकाश की उत्क्रमणीयता, प्रकाश की उत्क्रमणीयता क्या मतलब क्या है, जब प्रकाश का अपवर्तन हो, अपवर्तन होने के बाद जब हम प्रकाश की किरण को पुनः उसी मार्ग में भेजें तो वो बिना विचलित हुए कैसे चली जाए बेटा, सीधी। यानी आपतन और उसका अपवर, अपवर, आपतन कोण और अपवर्तन कोण का मान हम क्या कर दें, चेंज कर दें। यदि आपतन कोण तथा अपवर्तन कोण, आपतन कोण अपवर्तन कोण को परस्पर बदल दिया जाए, बदल दिया जाए तो इस घटना को, इस घटना को प्रकाश की उत्क्रमणता कहते हैं। प्रकाश की उत्क्रमणीयता कहते हैं। ठीक है बेटा, यानी कि ऐसा कहानी है कि हमारे पास ये आपतन कोण है, यहाँ से डिस्टर्ब होके यहाँ पहुँच गए मान लीजिए सघन माध्यम है। ठीक है बेटा, तो ये आपतन कोण है आई और ये अपवर्तन कोण है आर। अब हम क्या करें, इसको मान लें, मान लीजिए आई को क्या कर दें आर, और यहाँ से अपवर्तन होने लगे। ठीक है, तो ये जो घटना होगी, पहले इधर से इधर जा रहे थे, अब इधर से इधर जा रहे थे, तो उसको कहेंगे प्रकाश की क्या उत्क्रमणीयता बोलते हैं। क्या कहते हैं बेटा, प्रकाश की उत्क्रमणीयता कहते हैं। <clears throat> इसमें क्या होता है, आगे हम बात करेंगे विभिन्न माध्यमों से प्रकाश के अपवर्तन की। किसकी बात करेंगे बेटा? विभिन्न, विभिन्न माध्यमों से प्रकाश के अपवर्तन की चर्चा करेंगे। तो विभिन्न माध्यमों से प्रकाश का अपवर्तन का मतलब है कि हमारे पास बहुत सारे मीडियम होंगे जिनमें प्रकाश की किरण क्या करेगी, अपना डिस्टर्ब करेगी। तो अपना अगला टॉपिक है प्रकाश का विभिन्न माध्यमों से अपवर्तन। प्रकाश का विभिन्न माध्यमों से अपवर्तन। प्रकाश का विभिन्न माध्यमों से क्या करना है बेटा, अपवर्तन करना है। चलो, पहला माध्यम, दूसरा माध्यम, तीसरा माध्यम, और ये हो गया अपने पास, मान लीजिए ये हो गया आपके पास जल। क्या भरा है ये आपके पास? जल भरा है। ठीक है बेटा, ये आपके पास जल भरा है। ठीक, इसके बाद जो सेकंड मीडियम है वो हमने हमारे पास लेके चल रहे हैं बेटा, कांच है। क्या है? कांच है। ठीक है, ऊपर क्या है बेटा? वायु है। नीचे क्या है? जल है। फिर इधर क्या है? कांच है। फिर इधर क्या है? वायु है। इस तरीके से हमारे पास मीडियम है अलग-अलग, इनसे हम प्रकाश के अपवर्तन की घटना करा रहे हैं। ठीक है बेटा, तो पहले पृष्ठ के लिए काम करेंगे। ये लीजिए, हम एक नॉर्मल खींच ले रहे हैं पहले पृष्ठ पर। ठीक है, तो जब पहले पृष्ठ पर आप नॉर्मल खींचेंगे और प्रकाश किरण को आपतित कराएंगे तो क्या होगा, ध्यान से देखेंगे। ये प्रकाश किरण आई, आपतन कोण आई के साथ, ठीक, ये जानी चाहिए थी सीधे, लेकिन बैंड होके ये इस तरीके से झुक जाएगी। प्रकाश की किरण क्या होगी, माध्यम चेंज होने पर बैंड होके ये इस तरीके से आपकी झुक जाएगी। तो ये क्या हो गया आपका आर, इसको हम ले ले रहे बेटा आर वन, क्या ले ले रहे आर वन. अब यहाँ से बैंड हुई बेटा, तो इस पर हम एक नॉर्मल फिर से खींच दे रहे हैं, इस वाले पे हमने एक नॉर्मल खींच दिया, ये लीजिए। तो इसको जाना चाहिए कैसा, जल से कहाँ आ रहा है, कांच पे, तो यहाँ पे एक बार फिर से ये बैंड हो जाएगी। तो एक बार फिर से बैंड होगी तो ये वाला जो एंगल होगा इसके लिए क्या इसका काम करेगा, ये आर वन हो गया, और यहाँ पे जो एंगल हो गया वो हम मान लीजिए are to है। इस पर एक बार फिर से नॉर्मल खींच लेंगे आप। जब इस पर एक नॉर्मल खींचेंगे तो फिर प्रकाश की किरण क्या होगी, सघन से विरल में जा रही है तो अभिलंब से दूर हटके वो ऐसी चली जाएगी।
और ये जो एंगल होगा इसको फिर से हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, आई बोलेंगे। क्या बोलेंगे, आई बोलेंगे। तो ये हो गया अपना प्रकाश से क्या अपवर्तन, जब विभिन्न माध्यमों से प्रकाश का अपवर्तन। वायु से कांच में गए अभिलंब की ओर झुके तो ये चला गया, जल से कांच में गए तो ये विरल, ये सघन, तो फिर से अभिलंब की ओर झुके तो इधर आ गए, फिर कांच से वायु में गए, सघन से विरल, तो अभिलंब से दूर हटके इधर को चले गए। ठीक है, चलिए, और ये जो एंगल होगा आपका ये क्या बन जाएगा बेटा, are to बन जाएगा। क्या हो जाएगा, are to. अब हम पहले और दूसरे माध्यम की बात करेंगे, जब वायु और जल के लिए फर्स्ट सरफेस के लिए जब बात करेंगे इधर से, तो फर्स्ट फिनोमिना में क्या होगा, स्नेल के नियम से, स्नेल के नियम से आपतन कोण की ज्या मतलब साइन आई, ठीक है, आपतन कोण की ज्या साइन आई। ये पहला मीडियम लेके चल रहे हैं, ये सेकंड है और ये थर्ड है और ये फोर्थ है, सही तो है। फोर्थ क्या है, ये बेसिकली फर्स्ट ही है क्योंकि वायु आ गया ना फिर से, तो ये फर्स्ट लेके चल रहे हैं। ठीक है, चलिए <clears throat> sine I is equal to sine R क्या है, साइन I R की जगह क्या आर वन, तो आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का क्या होता है, एक अनुपात होता है जिसे हम लोग पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। पहला माध्यम क्या है, वन के सापेक्ष सेकंड का अपवर्तनांक, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। स्नेल के नियम से किसके लिए, वायु और वायु एंड जल के लिए। इसी तरीके से सेकंड के लिए बात करेंगे बेटा, अगर सेकंड किस किस के लिए, जल और कांच के लिए, जल और कांच के लिए, ठीक है, जल और कांच के लिए क्या होगा बेटा, साइन आपतन कोण क्या है इधर पे, आपका आपतन कोण है आर वन, अपवर्तन कोण क्या है are to, तो sine R two is equal to दूसरे माध्यम के साथ तीसरे माध्यम का अपवर्तन यानी N N two three, equation number third. ऐसे ही आपका जो थर्ड वाली प्रॉपर्टी होगी कहाँ से, कांच से वायु में जा रहे हैं, तो कांच से वायु के लिए, कांच से वायु के लिए क्या हो जाएगा बेटा, आपतन कोण की ज्या मतलब साइन, आपतन कोण इधर क्या है are to, अपवर्तन कोण क्या है बेटा आई, तो sine R sorry I is equal to पहले माध्यम के हिसाब से दूसरा माध्यम, तो पहला माध्यम क्या है N three three and two, ये क्वेश्चन नंबर क्या हो गई आपकी थर्ड हो गई। जब आप फर्स्ट सेकंड थर्ड को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, तो क्या निकल के आएगा देखेंगे। समीकरण first comma second and third से, first comma second and third से क्या होगा इसको देखेंगे। फर्स्ट कॉमा सेकंड तथा थर्ड से क्या होगा देखेंगे। <clears throat> ये होगा आपके पास साइन I upon sine R one multiply sine R one upon sine R one upon sine R two into sine R two upon sine I, sine I is equal to one N two multiply two N three into three N two, जो हो गया। साइन are से साइन are ख़त्म हो गया आपके पास, साइन are ये ख़त्म हो गया, ये ख़त्म हो गया, तो अपने पास क्या निकल के आया, one N two into two N three into three N two is equal to one, three N one है। इस तरीके से रिलेशन हमारे पास निकल के आ गया, ठीक है, ये रिलेशन हमारे पास निकल के आ गया, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद जो हम चर्चा करेंगे बेटा, अगर हम पहला माध्यम क्या लेके चल रहे हैं, वायु, तो पहला माध्यम वायु हो गया। दूसरा क्या लेके चल रहे हैं बेटा आपके पास, जल मतलब वाटर हो गया। तीसरा क्या लेके चल रहे हैं, कांच, कांच मतलब आप गिलास हो गया। फिर आगे क्या है, वायु, फिर से एयर हो गया। तो इसको हम पहले माध्यम को ए लिख दें, दूसरे माध्यम को क्या लिख दें बेटा, W A N W into, यहाँ दूसरे माध्यम को क्या लिखें, वाटर, वाटर। तीसरे माध्यम को क्या लिखें, ग्लास इंटू। थर्ड माध्यम को क्या लिखें, ए, सॉरी थर्ड माध्यम को क्या लिखें बेटा, थर्ड <clears throat> कांच, ग्लास, ए एन और एयर। थर्ड को क्या लिखना है बेटा, थर्ड को, थर्ड को निकला ग्लास, ग्लास और ये एयर, ऐसा होगा। बोलिए हो जाएगा कि नहीं? हाँ हो जाएगा सर, हो जाएगा कि नहीं? बिल्कुल हो जाएगा। अगर हम ऐसा लिखें थोड़ी देर के लिए कि डब्ल्यू एन जी अगर हमें लिखना है बराबर वन, डब्ल्यू एन जी बराबर क्या बन जाएगा आपका, ये दोनों टर्म क्या है मल्टीप्लाई में जाएंगे, उधर डिवाइड में पहुंच जाएंगे, तो A N W into G N A, ठीक है। तो W N G is equal to one upon A N W, और हमें पता है कि one upon G N A को लिख सकते हैं आप, जी एन ए को लिख सकते हैं आप ए एन जी एक बटे दो को, ठीक है। तो ये वाली टर्म ऊपर जाएगी तो इसका कन्वर्ट, कन्वर्सेशन हो जाएगा ए एन जी में। तो जो डब्ल्यू एन जी का जो फार्मूला है उसको आप लिख सकते हैं A N G upon A N W, यानी कि पानी के सापेक्ष ग्लास का अपवर्तनांक जो होता है वो वायु के सापेक्ष ग्लास का अपवर्तनांक और वायु के सापेक्ष कांच के अपवर्तनांक के बराबर होता है, ठीक है। वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर होता है वायु के सापेक्ष ग्लास का अपवर्तनांक अपॉन वायु के सापेक्ष वाटर का अपवर्तनांक। ये दोनों हमने अपना फॉर्मूला ड्राइव कर लिया है, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही करते हैं, बाकी जो भी आपका डिस्कशन है उसको हम आगे नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए physics by Ashish sir. Thank you so much, all the best. छोटे बच्चों का छोटे बच्चों से प्यार कीजिए, बड़े लोगों का सम्मान कीजिए, अपना व्यक्तित्व इस तरीके से विकसित कीजिए कि लोग आपके साथ रहना पसंद करें। Thank you so much, all the best.